तो चलिए लास्ट क्लास से आगे बढ़ते हैं अपन। लास्ट क्लास में अपन पढ़ रहे थे 115 बीएसी सेक्शन, जो कि न्यू टैक्स रेट्स आई है। न्यू टैक्स रेट्स के बारे में अपन ने देख लिया था। अब इससे आगे बढ़ते हैं और आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं, अब अपन पढ़ने वाले हैं एक सेक्शन 87A। 87A आपने इंटरमीडिएट में भी पढ़ा हुआ सेक्शन है, बड़ा सिंपल सा और छोटा सा सेक्शन है। तो 87A में मिलती है रिबेट। रिबेट किस चीज की है, किस बात की है, क्या होती है, सारी बातें देखते हैं। देखिए 87A section क्यों बनाया गया पहले वो ध्यान से सुनो। 87A section देता है रिबेट। किस चीज में से रिबेट देता है? जो भी आपका टैक्स बनता है उसमें से आपको रिबेट देता है। मतलब आपकी टैक्स लाइबिलिटी एक तरीके से कम कर देता है। ड्यू टू सेक्शन 87A आपकी टैक्स लाइबिलिटी कम हो जाती है। ठीक है सर, कम हो जाती कैसे होती है, क्या होती है? देखिए यहां पर एक बेसिक एग्जम्पशन लिमिट तो 2.5 लाख तक है, लेकिन होता क्या है कि बेसिक एग्जम्पशन लिमिट 5 लाख तक क्यों नहीं दी गई सर, इसका क्या रीजन है ये भी सोचे तो, क्योंकि 87A section एक ऐसा सेक्शन है जिसकी वजह से एक इंडिविजुअल को 5 लाख तक टैक्स नहीं देना पड़ता। ये सेक्शन क्या बोलता है कि जिस भी इंडिविजुअल की इनकम, जो कि क्या है, रेसिडेंट, तो पहली बात रेसिडेंट इंडिविजुअल की इनकम कहां तक हो, 5 लाख रुपए तक अगर हो तो उनको हम सेक्शन 87A में देंगे रिबेट। कितनी रिबेट देंगे भाई? 12,500 की मैक्सिमम। मान लो 5 लाख पे आप टैक्स निकालो तो कितना आता है, 12,500 ही आता है। और यहां पर 87A भी कितनी रिबेट दे रहा है, 12,500। तो एक तरीके से देखा जाए तो 5 लाख तक तो कोई टैक्स बनता ही नहीं है ड्यू टू 87A। Sir फिर क्यों ना बेसिक एग्जम्पशन लिमिट को बढ़ा करके ही 5 लाख कर दिया जाए। तो देखिए इसमें कुछ कमियां हो जाती। फिर क्या कमियां हो जाती? पहली बात तो ये कि 87A section जो नॉर्मल बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है वो not only for individual, वो सबके लिए है। मतलब वो सारे के सारे इंडिविजुअल, HUF, AOP, BOI सबको कवर करती है वो। एक तो वो प्रॉब्लम हो जाती। दूसरा, एक 139 सबसेक्शन 1 में एक प्रोविजन बना हुआ है कि अगर कोई व्यक्ति की gross total income basic exemption limit से ऊपर है तो उसे रिटर्न भरना जरूरी है। तो होता क्या है कि जब ये 2.5 को 5 करते हैं तो रिटर्न भरने की लिमिट भी 5 हो जाती, फिर लोग 5 लाख पे रिटर्न भरते, रिटर्न भरते ही नहीं। अभी क्या होता है कि किसी की इनकम 3 लाख है तो वो तो रिटर्न भरना तो जरूरी है ना, तभी वो क्या ले पाएगा, रिबेट ले पाएगा। तो इसी वजह से स्ट्रेटेजिकली गवर्नमेंट ने 87A को इंट्रोड्यूस करा और इसमें रिबेट डाली गई। बोला हम तुम पर टैक्स का बर्डन नहीं डाल रहे, लेकिन रिटर्न तुमको भरनी पड़ेगी, इंफॉर्मेशन तुमको देनी पड़ेगी कि तुमने क्या कमाया, कैसे कमाया। देखो इस सेक्शन में क्या क्या बात की गई है वो देखते हैं। पहली बात, ये रिबेट किसे मिलेगी?
ये रिबेट किसे मिलेगी, पहला सवाल ये आता है। तो सेक्शन 87 ए की जो रिबेट है, यहाँ से एमसीक्यू बना हुआ है एग्जाम में काफी बार, ये किसको मिलती है, आप इसको नोट भी करेंगे, रेसिडेंट इंडिविजुअल को मिलती है। तो पॉइंट टू बी नोटेड कि 87 ए की रिबेट लेने के लिए पहली बात तो तुम इंडिविजुअल होने चाहिए और उसमें भी क्या, resident. It means non resident को ये रिबेट नहीं मिलती है। H U F, A O P, B O I, A J P को भी ये रिबेट नहीं मिलती है, हालाँकि उन पर स्लैब रेट लगती है फिर भी उनको नहीं मिलती है। फिर बात आती है किसे मिलेगी, ये तो देख लिया, अब कब मिलेगी ये रिबेट, कब मिलती है? जब रेसिडेंट इंडिविजुअल की total income up to rupees five lakh हो तब मिलती है। पहला सवाल क्लियर, दूसरा सवाल क्लियर, तीसरा सवाल कितनी मिलेगी? तो देखो मैक्स टू मैक्स 12,500 मिल सकती है। तो अगर किसी का टैक्स 12,500 से कम बन रहा है तो उसके लिए रिबेट भी कम हो जाएगी। मान लो किसी की इनकम 4 लाख है तो ढाई से लेकर 5 तक में कितना लगता है, 5% टैक्स लगता है। तो 4 लाख इनकम है तो ढाई से लेकर 4 का गैप देखो कितना है, 1.5 लाख रुपए, उसका 5% करोगे तो 7,500 आएगा। तो क्या उसको हम जबरदस्ती 12,500 की रिबेट दें? जब टैक्स ही 7,500 बन रहा है तो रिबेट कितनी मिलेगी, 7,500 ही मिल जाएगी फिर। तो यहाँ पर हम यूँ कह सकते हैं कि रिबेट कितनी मिलती है, एक्चुअल टैक्स और 12,500 which ever is less. तो यहाँ पर देखा जाए तो पहला पॉइंट एक्चुअल टैक्स लाइबिलिटी जो आपकी बन रही है वो, सेकंड पॉइंट 12,500, इनमें से जो भी कम हो इतनी रिबेट जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगी। Then अब एक सवाल आता है, जब हम टैक्स निकालते हैं तो टैक्स के ऊपर एक तड़का लगाते हैं हेल्थ एंड एजुकेशन सेस का, 4% का लगता है। तो सर ये रिबेट उसके बाद देनी है या पहले देनी है? देखो आपका एक्चुअल में जो फाइनल टैक्स है ये रिबेट देने के बाद निकलता है, तो इसका मतलब ये रिबेट देने के बाद फाइनल टैक्स आता है, तो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस से तो पहले ही रिबेट दे दी जाएगी। तो अब यहाँ पर एक और चीज है, ये फिल इन द ब्लैंक्स में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिए ये this rebate Is given before health and education cess. Health and education cess से ये पहले रिबेट दी जाएगी, बाद में नहीं दी जाएगी। तो ये सारी बातें अपन ने कर ली कि बड़े छोटा सा सेक्शन था, एक एग्जाम्पल की मदद से इसको समझते हैं कि सर आखिर इसको प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई कर सकते हैं 87 ए को। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। असेसी है रेसिडेंट इंडिविजुअल, उसकी इनकम है फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, टैक्स निकालना है इसका, एज नॉर्मल मान लो, तो कैसे निकलेगा इसका टैक्स? सबसे पहले तो ढाई लाख तक का निकालेंगे, नील बनेगा। ढाई लाख से ज्यादा और चार लाख पचास हजार तक, इसका टैक्स फाइव परसेंट, दो लाख का पांच परसेंट टेन थाउजेंड रुपीज आ जाएगा। अगर हम टोटल करते हैं तो ये टेन थाउजेंड रुपीज का टैक्स आ गया। अब सवाल ये आता है कि क्या इसको रिबेट मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो हमको चेक करना पड़ता है कि पहला तो ये देखो कि असेसी कौन है, तो यहाँ पर असेसी देखिए साफ साफ बोल रखा है रेसिडेंट इंडिविजुअल है। दूसरी बात उसकी इनकम अप टू फाइव लाख होनी चाहिए, वो भी यहाँ पर दे रखी है। दोनों बातें यहाँ पर दे रखी है, दोनों बातें ये पूरी कर रहा है। तो देखो रिबेट देने के लिए तो क्या देखते हैं इनकम, लेकिन देते किसमें से है, टैक्स में से यहाँ पर। तो यहाँ पर दोनों कंडीशन ये पूरी कर रहा है, तो यहाँ पर रिबेट मिल जाएगी अंडर सेक्शन 87 ए। कितनी मिल जाएगी, जितना टैक्स बन रहा है पूरे की मिल जाएगी। तो इनका जो टैक्स पेबल आएगा वो क्या आ जाएगा, निल।
कुछ भी टैक्स यहाँ पर नहीं बनेगा। तो एक तरीके से अपन बोल सकते हैं रेसिडेंट इंडिविजुअल का पाँच लाख तक कोई टैक्स बनता ही नहीं है ड्यू टू 87 है, क्योंकि पाँच लाख तक का टैक्स बारह पाँच सौ और उसमें से रिबेट भी मिल जाती है बारह पाँच सौ की, तो इसलिए कोई भी टैक्स नहीं बनता। तो ये था अपना सेक्शन 87 ए। बताइए क्लियर है कि नहीं, यस और नो, ताकि अपन आगे बढ़े और आगे की चीज पढ़े। यस, इधर ऑनलाइन वाले फटाफट से बताओ क्लियर है कि नहीं। इसको नोट करना था वैसे तो। लो चलिए, तो ये अपना हो गया 87 ए की रिबेट। अब अपन बात करेंगे सरचार्ज के बारे में, क्योंकि टैक्स रेट्स अपन को क्लियर होनी चाहिए, उसमें सरचार्ज, फिर मार्जिनल रिलीफ, फिर अपने अप्रोक्सीमेट बेसिक्स हो जाएँगे एक तरीके से। चलिए, तो अब अपन स्टार्ट कर रहे हैं सरचार्ज, अपना अगला टॉपिक। नॉर्मल टैक्स निकालना सीख चुके हैं, उसमें एक 87 ए की रिबेट अपन सीख चुके हैं। अगर आपकी पाँच लाख से एक रुपए भी ऊपर इनकम गई तो 87 ए की रिबेट आपको नहीं मिलेगी, ध्यान रखिए। तो अगर किसी की इनकम पाँच लाख सौ रुपए भी है तो वो रिबेट नहीं मिल सकती उसको। अच्छा, सरचार्ज जो है, सरचार्ज क्या है भाई? सरचार्ज है टैक्स पर लगने वाला टैक्स, टैक्स ऑन टैक्स बोल सकते हैं इसको। ये क्यों लगाया जाता है, होता क्या है? देखिए, सरचार्ज एक ऐसी चीज है जो कि रिच पीपल पर, ज्यादा इनकम वाले ग्रुप्स पर टैक्स का ज्यादा बर्डन डालने के लिए लगाया जाता है। तो surcharge is charged to pass on more tax burden on rich people, उनके ऊपर ज्यादा टैक्स लगे इसलिए लगाया जाता है। अब बात आती है कि ये कैसे लगाया जाता है। तो सरचार्ज लगता किसके ऊपर है? टैक्स के ऊपर। लेकिन इसकी रेट किस पर डिपेंड करती है? इनकम के ऊपर। तो असेसी की इनकम के ऊपर डिपेंड करता है कि उसके ऊपर सरचार्ज लगेगा या नहीं लगेगा। लेकिन अगर लगेगा तो वो इनकम के ऊपर नहीं लगता, फिर वो किसके ऊपर लगता है? टैक्स के ऊपर लगता है। तो होता क्या है, देखिए बेसिकली क्या प्रोसेस होती है। सबसे पहले तो आपकी निकलती है टोटल इनकम। टोटल इनकम निकालने के बाद में आप उस पर क्या निकालते हैं? टैक्स। ये जो टैक्स निकल गया इस पर क्या लगता है? सरचार्ज।
टैक्स लग गया, सरचार्ज लग गया, इनको ऐड करके जो अमाउंट आता है उस पर लगता है हमारा हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। ये जो सरचार्ज लग रहा है ना, ये किस रेट से लगेगा, ये रेट किस पर डिपेंड करती है? असेसी की टोटल इनकम पर डिपेंड करती है कि उसकी टोटल इनकम कितनी है उसके ऊपर। अब सर सरचार्ज की रेट्स क्या है? देखिए सरचार्ज की जो रेट्स है वो डिफरेंट डिफरेंट असेसीज के लिए डिफरेंट डिफरेंट है, तो रेट अपन को सीखनी पड़ेगी, अभी अपन सीख रहे हैं। अच्छा, सरचार्ज निकलता कैसे है अगर अपन बताए तो? अगर सरचार्ज हमें निकालना हो तो कैसे निकाल सकते हैं भाई? टैक्स लाइबिलिटी जो आपकी बनी है इनटू टैक्स रेट, इस तरीके से निकल सकता है। अब इसके बारे में एक पॉइंट भी लिख लेते हैं, surcharge is a tax on tax kind, it is charged to pass on more tax burden on rich people. तो ये अपन ने यहाँ पर एक पॉइंट में सरचार्ज कैसे निकलता है वो देख लिया, क्या होता है वो अपन ने देख लिया। अब आगे सरचार्ज को अगर सीखना है तो हमें पता होना चाहिए कि आखिर सरचार्ज की रेट्स क्या-क्या है, उनके बारे में अपन बात करते हैं। तो अब अपन देखेंगे रेट्स ऑफ सरचार्ज। सरचार्ज की रेट अपन डिफरेंट डिफरेंट असेसीज के लिए देखने वाले हैं। पहली जो रेट है वो इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI, AJP के लिए होने वाली है। क्या रेट से आइए देखते हैं। सारे असेसीज के लिए अपन इस चार्ट के अंदर ही एक साथ ही रेट देख लेंगे।
तो फर्स्ट जो अपन देखने वाले हैं that is for individual, HUF, AOP, BOI और एजेपी, इन सभी के लिए हम टैक्स रेट देखेंगे। फर्स्ट पार्ट में सरचार्ज किस रेट से लगेगा। इसके बाद में नेक्स्ट देखेंगे हम फर्म, एलएलपी और लोकल अथॉरिटी के लिए इनके ऊपर क्या सरचार्ज की रेट है वो देखने वाले। इसके बाद में थर्ड एंड लास्ट होता है कि कंपनी के ऊपर सरचार्ज की क्या रेट्स है वो अपन देखने वाले। तो जैसा कि अभी अपन ने बात भी करी कि जो सरचार्ज की रेट है that depends upon income of assessee. तो यहाँ पर जो अपन सरचार्ज की रेट्स देखेंगे वो किस पर डिपेंड करेगी, इनकम पर। तो सरचार्ज की रेट्स जानने के लिए अपन क्या कर रहे हैं, एक फॉर्मेट बना रहे हैं जिसमें हम एक तरफ ले रहे हैं इनकम और एक तरफ ले रहे हैं रेट ऑफ सरचार्ज, और डिफरेंट डिफरेंट केसेस में देखेंगे कि सरचार्ज की रेट कितनी हो गई है। सबसे पहली बात, अगर इन लोगों की income up to 50 lakh rupees है तो सरचार्ज की रेट जो है वो इनके ऊपर है निल। इसका मतलब individual HUF, AOP, BOI, AJP पर 50 लाख रुपए तक कोई भी सरचार्ज नहीं लगता है। बट अगर 50 लाख रुपए से ज्यादा इनकम है तो बिल्कुल जो है वो सरचार्ज लगेगा। अगर 50 लाख से ज्यादा है और 1 करोड़ तक है तो सरचार्ज की रेट हो जाती है 10%। अगर आपकी इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है और 2 करोड़ रुपीस तक है तो सरचार्ज की रेट हो जाती है 15%। और अगर आपकी इनकम 2 करोड़ से भी ज्यादा है और 5 करोड़ रुपीस तक है तो सरचार्ज की रेट हो जाती है कितनी, बताओ, 25%। और एट the end अगर आपकी 5 करोड़ से भी ऊपर इनकम है तो सरचार्ज की रेट है 37%।
ये individual HUF, AOP, BOI, AJP के लिए बनाई गई रेट्स है। इसके अलावा अगर हम बात करें लोकल अथॉरिटी और इनके लिए, इनके लिए क्या है, इनका बड़ा सिंपल है, वही सेम फॉर्मेट हम फॉलो कर रहे हैं। एक तरफ हम इनकम लेंगे, एक तरफ रेट ऑफ सरचार्ज लेंगे। अगर इन लोगों की इनकम एक करोड़ रुपीस तक है तो जो सरचार्ज की रेट है वो नील है। मतलब individual HUF, AOP, BOI, AJP पर तो पचास लाख तक कोई सरचार्ज नहीं है, लेकिन इनके ऊपर एक करोड़ तक कोई सरचार्ज नहीं। और अबाउ वन करोड़, सीधा अबाउ वन करोड़ है फिर तो ट्वेल्व परसेंट का सरचार्ज है, दैट्स इट, और कोई रेट ही नहीं है इनके ऊपर। तो ये बात हो गई हमारी firm, LLP and local authority के लिए। नेक्स्ट अपन देखते हैं सर कंपनी। देखिए कंपनी, जैसा कि हमने शुरू में बेसिक्स में भी पढ़ा हुआ है कि कंपनी को दो पार्ट्स में बांटा गया है, एक इंडियन या डोमेस्टिक कंपनी और एक फॉरेन कंपनी। तो इंडियन कंपनी के लिए सरचार्ज की रेट अलग है और फॉरेन कंपनीज के लिए सरचार्ज की रेट अलग है। फॉरेन कंपनी पर जो सरचार्ज की रेट्स है वो कंपेरेटिवली कम है। सर ऐसा क्यों, कम क्यों है? देखिए फॉरेन कंपनी पर टैक्स लगता है फोर्टी परसेंट की रेट से, क्योंकि फॉरेन कंपनी पर टैक्स की रेट ज्यादा है तो उसका टैक्स अमाउंट ऑटोमेटिकली ज्यादा निकल के आता है। सरचार्ज किस पर लगता है? टैक्स अमाउंट पर लगता है। तो फॉरेन कंपनी का टैक्स अमाउंट ज्यादा आता है तो ऑब्वियस सी बात है अगर सरचार्ज की रेट कम भी रखोगे तो भी वो क्या आएगा, ज्यादा ही आएगा। इस वजह से हम देखेंगे यहां पर कि फॉरेन कंपनी पर सरचार्ज की रेट कम है और इंडियन और डोमेस्टिक कंपनी पर सरचार्ज की रेट ज्यादा है। तो आइए देखते हैं वो क्या है। रेट्स में क्या कर रहे हैं, हम दोनों कंपनीज को ले रहे हैं।
अगर इन कंपनीज की बात करें तो यहाँ पर up to 1 crore, 1 crore to 10 crore और अबाउट 10 करोड़, ये तीन कैटेगरीज हमारी यहाँ पर बनने वाली है कि अगर इनकी इनकम अप टू 1 करोड़ है तो क्या होने वाला है, 1 करोड़ से ज्यादा और 10 करोड़ तक है तो क्या होने वाला है, और अबाउट 10 करोड़ है तो क्या होने वाला है। अगर बात करें 1 करोड़ तक की तो 1 करोड़ रुपए तक इनके ऊपर कोई भी सरचार्ज जो है वो देखने को नहीं मिलता है। तो अप टू 1 करोड़ की अगर रेट बात करें तो दोनों कंपनीज में निल है। वहीं 1 करोड़ से 10 करोड़ की बात करें तो फॉरेन कंपनी पर 2% है, वहीं डोमेस्टिक या इंडियन कंपनी पर ये 7% है। अबाउट 10 करोड़ में फॉरेन कंपनी पर 5% है और डोमेस्टिक और इंडियन कंपनी पर इसकी रेट 12% देखने को मिलती है। तो फॉरेन कंपनी पर सरचार्ज की रेट 2%, 5% और वहीं डोमेस्टिक या इंडियन कंपनी पर यही 7 एंड 12% है। ये हो गई हमारी सरचार्ज की रेट्स। तो अपन ने क्या करा है अभी तक सरचार्ज के बारे में एक दो बातें और जाननी है, हायर रेट ऑफ सरचार्ज के बारे में वो भी अपन जानेंगे। अभी तक बेसिकली अपन ये रेट्स जान चुके हैं कि आखिर सरचार्ज की रेट्स क्या-क्या है। तो ये रेट्स देख लिए, अब इनका प्रैक्टिकल यूसेज सीखते हैं कि सर आखिर किस तरीके से इनको यूज में लिया जाएगा। तो एक एग्जाम्पल करते हैं, उसके थ्रू सीखते हैं कि कैसे सरचार्ज की रेट्स लगाई जाएगी, यूज ली जाएगी। जस्ट सपोज यहाँ पर अपन दो तीन केसेस में असेसी ले लेते हैं और इधर उनकी टोटल इनकम ले लेते हैं। फर्स्ट केस में हम फर्म ले रहे हैं जिसकी इनकम 5 करोड़ रुपीस है और सेकंड केस में हम ले रहे हैं फॉरेन कंपनी जिसकी इनकम 20 करोड़ है। इसके अलावा थर्ड केस में ले रहे हैं हम एक इंडिविजुअल जिसकी इनकम 2 करोड़ रुपीस है।
तो these are the three cases जिसमें अपन सरचार्ज का यूज सीखने वाले हैं कि आखिर कैसे अप्लाई किया जाता है। फर्स्ट केस पर बात करते हैं, फर्म का जो केस है, 5 करोड़ की इनकम, टैक्स निकालेंगे तो कैसे निकलेगा? फर्म के ऊपर टैक्स की रेट जो है वो कितनी होती है? 30% होती है। फर्म चाहे 1 रुपया भी कमाए तो उसके ऊपर 30% की रेट से टैक्स देना होगा। तो 5 करोड़ रुपीस की अगर बात करें तो इसके ऊपर हमें 30% की रेट से टैक्स देना है। तो टैक्स निकल के आएगा कितना? 1.5 करोड़ रुपए का टैक्स निकल के आ गया। अब जब टैक्स निकल गया है तो इसके ऊपर हमको क्या लगाना पड़ेगा? सरचार्ज। कितना लगेगा? फिक्स है फर्म के ऊपर 12%, तो 1.5 करोड़ का 12% करिए, देखिए कितना आता है। सर ये इसी साल चेंज हुए क्या सरचार्ज के रेट? यस, पिछले अटेम्प्ट से हो गए थे। 12% करिए, 1.5 करोड़ का कितना आता है? फटाफट से करो, 18 लाख। अब इसको एड ऑन कर दो तो कितना आ जाता है? 1 करोड़ 68 लाख आ गया। अब जब टैक्स आपका निकल जाएगा तो इस पर लगेगा हमारा हेल्थ एंड एजुकेशन सेस का तड़का, जो कि है 4%। तो इसका 1 करोड़ 68 लाख का 4% कर दीजिए, कितना आता है? 6,72,000। टैक्स पेबल आ जाएगा इसके बाद में हमारा। टैक्स पेबल निकाल दो, कितना आया, कितना टैक्स पेबल आएगा? 1747 2000, 1 करोड़ 74 लाख 72,000। अगले केस का टैक्स पेबल निकालो फटाफट से, फॉरेन कंपनी का।
क्या टैक्स आ रहा है? फॉरेन कंपनी 20 करोड़ पे, 8 करोड़ का तो टैक्स आ रहा है। फटाफट से बताओ सरचार्ज कितना लगाएँगे? 5% 10 करोड़ से ऊपर है। इसमें स्लैब नहीं लगती है सरचार्ज में कि तुम अप टू 1 करोड़ का अलग निकालो, क्योंकि स्लैब रेट कई लोग स्लैब रेट लगा देते हैं, तो ध्यान रखें सरचार्ज में कोई भी स्लैब रेट नहीं है, डायरेक्टली जिसमें भी आप फॉल कर रहे हो उसके ऊपर लगेगा। तो कितना आएगा? 40 लाख। तो ये आ जाएगा 8 करोड़ 40 लाख। अब इसके ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लग जाएगा कितना? 4% कितना आ रहा है? 33,60,000। टैक्स पेबल एट सेवन, यही आ रहा है eight crore seventy three lakh sixty thousand. Check कर लेना, किसी की मिस्टेक हो तो उसको ठीक कर ले, कई बार हम कैलकुलेशन में भी मिस्टेक कर देते हैं। थर्ड, इंडिविजुअल इनकम कितनी है? टू करोड़। टैक्स निकालो इस पे। अगर आप टैक्स निकालोगे तो अप टू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तो आएगा नील, ढाई लाख से लेकर के पांच लाख तक में कितना परसेंट आएगा? फाइव परसेंट, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ जाएगा। फाइव लाख से ज्यादा और टेन लाख तक पे ट्वेंटी परसेंट, वन लाख। फिर टेन लाख टू टू करोड़, एक करोड़ नब्बे लाख का थर्टी परसेंट करो, कितना आता है निकालो। एक करोड़ नब्बे लाख का थर्टी परसेंट, फटाफट से करो ना, ऑनलाइन वालों का आंसर ना ऑफलाइन वालों का, अभी तक देखो किसी का ही नहीं है। फाइव लाख सेवेंटी थाउजेंड या फिफ्टी सेवन लाख, टोटल करो कितना आ गया? Fifty seven, fifty eight, fifty eight lakh twelve thousand five hundred. इसके ऊपर लगा दो सरचार्ज, कितना लगेगा? अप टू टू करोड़ है तो अप टू टू करोड़ तक तो कितना है? फिफ्टीन परसेंट। टू करोड़ से ऊपर जाता तो कितना हो जाता? ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो फटाफट से इसका फिफ्टीन परसेंट कर लो, कितना आता है देखो, eight seven, eight seven one, eight seven five. Total कर लो इसका फटाफट से, कितना आ रहा है? एट फोर थ्री सेवन फाइव। इसके ऊपर तड़का लगा दो, 4% कर लो इसका, कितना आता है? 267375। टोटल करके टैक्स पेएबल निकाल दो, कैलकुलेशन चेक करते रहना वही सभी। 69 51750, यही आ रहा है टैक्स पेएबल। ये अपने तीनों केसेस के आंसर हो गए कि तीनों केसेस के क्या-क्या आंसर्स आए। क्लियर है बात ये? तो सरचार्ज का यूज अपन आज यहीं तक रखते हैं। आज अपन ने सरचार्ज का यूज सीख लिया है कि किस तरीके से सरचार्ज को लगाते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम सीखेंगे मार्जिनल रिलीफ के बारे में। मार्जिनल रिलीफ के फाइनल में क्वेश्चन आने के भी काफी चांसेस रहते हैं, सरचार्ज का ही टॉपिक है, तो नेक्स्ट क्लास में अपन उसके बारे में बात करेंगे और वो खत्म भी हो जाएगा नेक्स्ट क्लास में। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।